मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecology since last twenty years. ये हमारे प्रेगनेंसी का तीसवां हफ्ता चालू है। अभी सिर्फ हमारे एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी को दस ही हफ्ते बाकी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी डिलीवरी वही एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी के टाइम ही होने वाली है, क्योंकि डिलीवरी कब होने वाली है ये सोनोग्राफी पे भी नहीं पता चलता, या डॉक्टर सिर्फ जांच करके भी नहीं बता सकते। सबको डिलीवरी की डेट दी जाती है, लेकिन किसी की सातवें महीने में डिलीवरी होती है, किसी की आठवें महीने में होती है, किसी की eight and half month complete होने के बाद होती है, और किसी की expected date of delivery cross भी कर दी तो भी डिलीवरी नहीं होती। फिर भी आप पूछेंगे कि डॉक्टर ये डेट क्यों देते हैं? हम लोग ये डेट देते हैं, इसका ये कारण है अपना शिशु अपने माँ के पेट में यही दिन तक स्थित रह सकता है, उसके बाद बेबी को मिलने वाला ब्लड फ्लो कम होते जाता है। इसीलिए ये अलार्मिंग साइन है कि तब तक हमारी शिशु की डिलीवरी हो जानी चाहिए। लगभग आखिरी तीन हफ्तों में, यानी कि 37 वीक्स के बाद 40 वीक तक कभी भी डिलीवरी होने के चांसेस रहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं ये तीसवें हफ्ते में हमारे शरीर में क्या बदलाव होते हैं, हमारे बेबी में क्या बदलाव होते हैं, इस हफ्ते हमें कौन सी केयर करनी है और हमारे होने वाले डैडीज के लिए हमारा क्या कहना है। इसके साथ ही साथ दो तीन विटामिन्स के बारे में भी हम आज नई जानकारी लेंगे। तो आइए हम जानेंगे हमारे शरीर में क्या बदलाव होते हैं। हमारी नींद थोड़ी कम ही होती है क्योंकि हमें अच्छी तरह से लेटने का अब तक अंदाजा नहीं होता है कि कौन सी पोजीशन में हमें अच्छी नींद हो। हम तो आपको एक साइड पे करवट लेके सोने के लिए बोलते हैं, लेकिन कभी-कभी एक साइड पे सोना भी हमारे लिए दिक्कत बन जाती है। तो हमें हमारे लिए आरामदायी लेटने का तरीका ढूंढना पड़ेगा। जब आपको पीठ के बल ही सोना है तो आपको सोते वक्त अपने यूट्रस का प्रेशर स्पाइन पे नहीं गिरना चाहिए। तो आप जब सीधे लेटते हो तो बैक के एक ही साइड पे हमें पिलो रखनी है और आपको थोड़ा सा मुड़ के लेटना है। और ये नींद नहीं आती, थकान सी महसूस होती है और इसके कारण हमारे मूड स्विंग्स हो जाते हैं। हमारे हार्मोन्स के बदलाव के कारण भी हमारे जॉइंट्स थोड़े लूज हो जाते हैं और हमारी फीट का, तलवों का साइज भी चेंज हो जाता है, वो थोड़ा बड़ा होता है। इसीलिए हमारे जो फुटवेयर का साइज है वो एक नंबर से बढ़ जाता है। लेकिन ये चेंज अक्सर परमानेंट रहता है और इसके साथ ही साथ हमारा हृदय तेजी से धड़कने लगता है, यानी कि हमारी दिल की धड़कनें थोड़ी बढ़ जाती है। ऑलमोस्ट हमारी दिल की धड़कनें 10 बीट्स पर मिनट से बढ़ जाती है। तो आइए हम जानेंगे इस हफ्ते हमारे बेबी में क्या बदलाव होते हैं। हमारी बेबी की लंबाई लगभग 15 इंचेस तक होती है एंड बेबी का वजन 1.4 केजीस तक पहुंच जाता है। इस हफ्ते में हमारे बेबी के अवयव अच्छी तरह से कार्य करना शुरू कर देते हैं। बेबी की आंखें और मैच्योर हो जाती है। ये 30th week में बेबी ने जन्म लिया तो बेबी लाइट को फॉलो कर सकता है, लेकिन बेबी को कुछ इंच दूरी का ही दिखाई देता है। बेबी का विजन बड़ों से 20 टाइम्स कम रहता है, क्योंकि बेबी के विजन को, बेबी के दिखाई देने में कलर का सेंस इतना होता नहीं है, जो डेप्थ है वो भी कम महसूस होती है, जो डिफ्रेंसिएशन है वो भी कम पता चलता है। इसलिए बेबी की आंखों के डेवलपमेंट जन्म होने के बाद भी एक साल तक होती रहती है और एक साल के बाद उनको बड़ों जैसा दिखाई देना शुरू हो जाता है। जब 30वें हफ्ते में बेबी जन्म लेता है तो बेबी की आंखें खास करके बंद ही होती हैं, तो आपको डरना नहीं है, ये उस हफ्ते की बेबी के लिए नॉर्मल है। तो आइए हम जानेंगे इस हफ्ते में हमें क्या केयर करनी है। अब तक आपने डिलीवरी के बारे में सोचा नहीं रहेगा तो आपको सोचना है। आपका पेन टॉलरेंस बहुत ही कम है तो आपको डॉक्टर से पूछना है कि पेनलेस डिलीवरी क्या होती है। डिलीवरी को पेनलेस करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस उपलब्ध रहते हैं। नेचुरली आप सांस पे कंट्रोल रख के आपको दर्द कम कर सकते हैं। उसके साथ ही साथ कभी दवाइयों का इस्तेमाल करके भी आप पेनलेस डिलीवरी कर सकते हैं और ज़्यादा पॉपुलर लोकल एनाल्जेसिया जो हम देते हैं उससे भी दर्द भी रहित डिलीवरी यानी कि पेनलेस डिलीवरी हो सकती है। आजकल बहुत सारे सिजेरियन सेक्शन ये माँ को दर्द नहीं सहा जाता कि इस रीज़न से होते हैं। तो जब हम पेनलेस का इस्तेमाल करेंगे तो हमारी नॉर्मल डिलीवरी सुखकर होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आइए हम जानेंगे और विटामिन्स के बारे में। विटामिन E एक महत्वपूर्ण विटामिन है जो प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर बढ़ जाती है, उसको हम प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन बोलते हैं।
उसको थोड़ा कम करने के लिए सप्लीमेंट एज ए सप्लीमेंट दिया जाता है। इसके साथ ही साथ विटामिन ई लाल रक्त पेशियों को निर्माण करने में मदद करता है और हमारे बेबी के स्नायु बनाने में भी मदद करता है। लेकिन विटामिन ई प्रेगनेंसी के शुरू के महीने में लेना और ज़्यादा मात्रा में लेना बेबी के लिए हानिकारक हो सकता है। तो आइए हम जानेंगे विटामिन ई कौन से फूड में हमें मिलता है। विटामिन ई वेजिटेबल ऑयल में रहता है, व्हीट जर्म ऑयल में रहता है, उसके साथ ही साथ पोल्ट्री प्रोडक्ट्स में रहता है, अंडों में रहता है, मीट में मिलता है, पालक में भी मिलता है और सूखे मेवे में भी मिलता है, यानी कि नट्स में भी रहता है। दूसरा महत्वपूर्ण विटामिन रहता है ये विटामिन C. लेकिन विटामिन C बहुत ही ज़्यादा मात्रा में लेना प्रेगनेंसी में कभी-कभी हानिकारक होता है। इससे प्रीमेच्योर लेबर यानी कि समय के पहले डिलीवरी इंड्यूस होने के चांसेस होते हैं। लेकिन आयरन का यानी कि लोह तत्व का एब्सॉर्प्शन होने के लिए विटामिन C की जरूरी होती है। उसके साथ ही साथ अपनी इम्यून सिस्टम प्रति, रोग प्रतिकारक शक्ति अच्छी करने के लिए विटामिन C की जरूरत होती है और ये विटामिन C हमारे टिश्यू का डैमेज रोकता है। तो आइए हम जानेंगे ये विटामिन C किन किन पदार्थों में रहता है। ये विटामिन C सिट्रस फूड में रहता है, यानी कि ऑरेंजेस में रहता है, स्वीट लाइम में रहता है, नींबू में रहता है, ग्रीन पीस में रहता है, बेल पेपर में रहता है, ब्रोकोलीज में रहता है, पोटैटो में रहता है, ये टोमेटो में रहता है, ये पपीता में रहता है, ये स्ट्रॉबेरीज में रहता है। तो आइए हम जानेंगे और एक महत्वपूर्ण विटामिन यानी कि विटामिन B1 थायमीन। ये बेबी की ब्रेन डेवलपमेंट में बहुत ही अच्छी तरह से मदद करता है और ये बेबी की ऊर्जा को यानी कि एनर्जी लेवल को बढ़ाता है। तो आइए हम जानेंगे ये विटामिन B1 कौन से पदार्थ में रहता है। ये सारे होल ग्रेन्स में रहता है, लेग्यूम्स में रहता है, उसके साथ ही साथ बेरीज में रहता है, नट्स में रहता है, व्हीट जर्म ऑयल में रहता है, सारी नॉनवेज चीज़ों में रहता है, यानी कि एग्स, पोल्ट्री, मीट में रहता है। तो आइए हम जानेंगे हमारे वुड बी डैडीज के लिए हमारी क्या सलाह है। आपने तो देखा रहेगा कि अपने मम्मी के मूड स्विंग्स हो रहे हैं, कभी वो खुश रहती है, कभी एकदम डिप्रेस्ड रहती है, तो आपको ज़्यादा समय उनके साथ बिताना है। अभी लिगामेंट्स भी लूज होते हैं तो वो लड़खड़ाने के भी चांसेस रहते हैं, तो वो भी आपको अच्छी तरह से देखना है। उसके साथ ही साथ अभी बेबी की हरकतें, बेबी के मूवमेंट्स, बेबी के किक आप भी फील कर सकते हो। तो अपने मम्मी के टमी पे हाथ रख के आप अपने बेबी की मूवमेंट्स को ऑब्जर्व करो, बेबी से बातें करो। तो इस वीडियो में हमने जान लिया ये 30वें हफ्ते में हमें हमारे शरीर में क्या बदलाव होते हैं, हमारे बेबी में क्या बदलाव होते हैं, हमें इस हफ्ते कौन सी केयर करनी है और तीन इम्पॉर्टेंट विटामिन्स के बारे में भी मैंने इस वीडियो में बताया है। इस बारे में आपको कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें ज़रूर लिखिए और हमारी ये series pregnancy week by week ज़रूर देखते रहिए। धन्यवाद।